Now today we will discuss about the kingdom Monera. आज का टॉपिक हमारा मोनेरा है, जो पहला ग्रुप है आर एच विटेकर का था। First group, first kingdom of the R H Whittaker five kingdom classification. Monerans के बारे में क्लियर कट इन्फॉर्मेशन देखिए। सबसे पहले आपके दिमाग में आना चाहिए कि all the prokaryotic unicellular organisms are included under under Monera. जितने भी आपके यूनिसेलुलर एंड प्रोकैरियोट्स, जो प्रोकैरियोटिक थे और सिंगल सेल थे, उनको मोनेरन्स के ग्रुप में डाल दिया गया। यानी कि मोनेरन्स में जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं they are single celled and prokaryotic, and these special type of cells, special types of organisms are mostly bacteria. यानी मोनेरन्स में बैक्टीरिया की ही कवरेज है। All the bacteria are included under monerans. Monerans में थोड़े बहुत को अगर हम छोड़ दें जिनको अभी भी बैक्टीरिया की कैटेगरी में नहीं रखते हैं, तो इसमें जितने भी मेंबर्स हैं वो सारे के सारे मेंबर्स बैक्टीरिया हैं। ठीक है, पहले मोनेरा के पहले जनरल फीचर्स देख लें, then उसके बाद इसको क्लासिफिकेशन करते हैं। General characters of Monera. Monera includes most primitive form of life. इस लाइन का मतलब ये है कि लाइफ की जो ओरिजिन है, ओरिजिन है ये आ, सारी की सारी जो लाइफ फॉर्म्स आप देखते हैं, जितने भी ऑर्गेनिजम्स आप देख रहे हैं, प्लांट स्पीसीज, एनिमल स्पीसीज, ये सारी की सारी एक साथ नहीं आई थी। जो आज आप देख रहे हैं ये सारी की सारी एक साथ नहीं आई थी। ये जब अर्थ का फॉर्मेशन हुआ तो अर्थ के फॉर्मेशन के बाद से अर्थ की कंडीशंस में काफ़ी धीरे धीरे चेंजेस आए और उन चेंजेस के हिसाब से धीरे धीरे ऑर्गेनिजम्स में भी चेंजेस आए और फिर धीरे धीरे डाइवर्सिटी इतनी डेवलप हुई। यानी कि बहुत ही एंशियंट समय से धीरे धीरे जो है लाइफ फॉर्म की वैरायटी चेंज होते होते आज डाइवर्स वैरायटी जो है हमारे पास है। तो अर्थ की कंडीशन हमेशा कांस्टेंट नहीं रही, ठीक है, शुरुआत से लेकर आज तक अर्थ की कंडीशंस हमेशा, यानी उसके जो एटमॉस्फेरिक एटमॉस्फेरिक कंडीशंस है वो हमेशा बदलती रही, जोग्राफिकल कंडीशंस हमेशा बदलती रही और उनके बदलने के साथ धीरे धीरे उस एटमॉस्फेयर में अडाप्ट करके नए नए ऑर्गेनिजम्स डेवलप हुए। क्लियर, इसे ही हम लोग एवोल्यूशन के नाम से जानते हैं। तो अगर ये देखा जाए, इस एवोल्यूशन सीरीज़ को हम निकालें तो इस पृथ्वी पर सबसे पहले जो लाइफ आई थी, ठीक है, उन सबसे पहले जो लाइफ थी यानी सबसे पुराने समय में, उनको वो जो थे वो हमारे मोनेरन्स थे। ठीक है, जो हमारे मोस्टली बैक्टीरिया थे ये काफ़ी प्रिमिटिव हैं। वैसे आप बैक्टीरिया कोई एग्जैक्टली नहीं कह सकते हैं कि वैसे प्रोजीनोट्स माने जाते हैं, उसको हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। लेकिन अगर बहुत पुराने के समय की बात करें, जब ऑर्गेनिजम्स वेल डेवलप नहीं थे, उस समय में काफ़ी प्रिमिटिव टाइम में, एंशियंट समय में जिन ऑर्गेनिजम्स का इस पृथ्वी पर बोलबाला था, यानी कह सकते हैं कि कवरेज था, वो किसका था? मोनेरन्स का था। यानी हमारे जितने प्रोकैरियोटिक्स, प्रोकैरियोट यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स थे वो काफ़ी एंशियंट है, काफ़ी प्रिमिटिव हैं, ठीक, तो काफ़ी समय के हैं। प्रोकैरियोटिक होते हैं, ठीक है, मोस्टली सिंगल सेल डिस्कस कर चुके हैं with few colonial form. Single cell ही होते हैं लेकिन कुछ कॉलोनीज बनाते हैं। कॉलोनीज का मतलब होता है कुछ सेल्स आपस में ग्रुप बना के इकट्ठा रहते हैं, वही होता है कॉलोनियल फॉर्म, उसको टिश्यू आप नहीं कहेंगे। ठीक है, दो चीज़ें हो गई। प्रिमिटिव फॉर्म ऑफ लाइफ है, यानी बहुत पुराने आदिकाल के हैं, बहुत सबसे पहले लाइफ समय के हैं, ठीक है, प्रोकैरियोटिक है, सिंगल सेल्ड है, इतना क्लियर हुआ। और ये मोस्टली क्या है, बैक्टीरियाज हैं। थर्ड पॉइंट इसमें कह सकते हैं they have cell wall made up of peptidoglycan, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। इनकी जो सेल वॉल है वो स्पेशली किसकी बनी हुई है, पेप्टाइडोग्लाइकन की। लेकिन मोनेरन्स में कई ग्रुप्स हैं, उसमें जो आर्के बैक्टीरिया और माइकोप्लाज्मा आता है, इन दोनों में पेप्टाइडोग्लाइकन्स नहीं है, because आर्के बैक्टीरिया की जो सेल वॉल है ये थोड़ी डिफरेंट है। आर्के बैक्टीरिया, बैक्टीरिया के ग्रुप में सबसे पुराने यानी सबसे पहले आने वाले जो ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिजम्स थे, मोनेरन्स थे, वो आर्के बैक्टीरिया थे। और ये जब आए थे तब कंडीशंस काफ़ी जो है, काफ़ी अनफेवरेबल कंडीशंस थी, काफ़ी हार्श कंडीशंस थी, इनहॉस्पिटेबल एरियाज़ में ये रहते थे। तो उस समय की कंडीशंस को टॉलरेट कर पाना बहुत मुश्किल था। तो ये उस समय की कंडीशंस को टॉलरेट करते थे अपनी डिफरेंट टाइप की सेल वॉल से। इनकी सेल वॉल में ब्रांच लिपिड चेन होती थी, तो इनकी सेल वॉल में पेप्टाइडोग्लाइकन नहीं है आर्के बैक्टीरिया में। माइकोप्लाज्मा बेटा, mycoplasma does not contain cell wall, mycoplasma में सेल वॉल है ही नहीं है। और जितने भी आपके मोनेरन्स के ग्रुप में बैक्टीरिया हैं उन सब की सेल वॉल पेप्टाइडोग्लाइकन की बनी हुई है। अब देखते हैं कहाँ कहाँ ये पाए जाते हैं। Found in all types of habitats like hot springs, bottom of ocean, below iceberg, hot and cold desert, decomposing bodies, inside outside the bodies of organism. इसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, यानी कि जो मोनेरन्स हैं, मोनेरन्स ये जो ग्रुप है, या, या ध्यान रखिएगा कि बैक्टीरिया ऐसी कोई प्लेस नहीं है पृथ्वी पर जहाँ पर बैक्टीरियाज की कवरेज नहीं है। नेचुरली जितनी प्लेसेस हैं बैक्टीरिया हर जगह पाए जा रहे हैं, यानी एक्सट्रीम से extreme condition, inhospitable areas, hospitable areas, हर जगह पर देखें तो सब जगह व्याप्त हैं। मोनेरन्स लगभग पृथ्वी के हर एक जोग्राफिकल कंडीशंस में पाए जाते हैं। हॉट स्प्रिंग्स यानी जहाँ पर आ, कह सकते हैं कि जो अर्थ की टेक्टोनिक प्लेट्स हैं, अर्थ की टेक्टोनिक प्लेट्स जहाँ बीच में दरारें हैं, वहाँ से जो नीचे का लावा है वो जब ऊपर की तरफ आता है या नीचे की जो हीट है वो ऊपर की तरफ जब आती है तो वाटर को काफ़ी हीटेड करते हुए ऊपर लाती है। तो जो हॉट स्प्रिंग्स है यानी कि जहाँ नीचे से कह सकते हैं कि गर्म पानी के सोते हैं, ये वहाँ भी पाए जाते हैं। ओशंस के बॉटम में पाए जाते हैं, आइसबर्ग के बिलो यानी जहाँ टेम्परेचर बहुत लो है वहाँ के नीचे वहाँ भी पाए जा रहे हैं, बहुत हाई टेम्परेचर में भी सर्वाइव कर रहे हैं, लो टेम्परेचर एरियाज में भी पाए जा रहे हैं, हॉट एंड कोल्ड डिजर्ट्स में पाए जा रहे हैं। साथ ही साथ डिकम्पोजिंग बॉडीज़, जितने भी डिकम्पोजिंग बॉडीज़ हैं प्लांट्स में, एनिमल्स में, जितने भी डिकम्पोजिंग ऑर्गेनिक मैटर्स हैं जो डिकम्पोज करते हैं, यानी कि जो कॉम्प्लेक्स से सिंपल में ब्रेक हो रहे होते हैं, जब वो डेड हो जाते हैं ऑर्गेनिजम्स तो उनके जो कॉम्प्लेक्स, उनके बॉडी में जो कॉम्प्लेक्स बायोमोलिक्यूल्स है वो सिंपल बायोमोलिक्यूल्स में ब्रेक होते हैं, ठीक है, उनको ब्रेक करने में माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हेल्प करते हैं। तो इसी को हम लोग बोलते हैं डिकम्पोजिंग बॉडीज़। डिकम्पोजिंग बॉडीज़ में भी बैक्टीरिया का कवरेज है। और जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनके इनसाइड और आउटसाइड, यानी कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो हैं उनके अंदर भी रह रहे हैं और उनके बाहर भी रह रहे हैं। तो ये याद रखिएगा कि अगर हम लोग ये बात करें कि ये पाए कहाँ जाते हैं तो आप याद रखिए they are found in almost all habitats. जितने भी आपके हैबिटाट्स हैं पृथ्वी पर सब पर इनकी कवरेज है मोनेरन्स की, ठीक है, हर जगह ये पाए जा रहे हैं। They generally reproduce by binary fission. Generally अगर हम कहें तो इनमें रिप्रोडक्शन बाइनरी फिशन से होता है।
ठीक, now classification देखते हैं। मॉडर्न्स को बेटा दो ग्रुप में स्पेशली डिवाइड किया गया, they are divided in archaebacteria and eubacteria. या आर्की का मतलब होता है एंशियंट, एंशियंट बैक्टीरिया, यानी कि सबसे पहले ग्रुप, यानी कि सबसे एंशियंट, यानी सबसे पहले जो बैक्टीरिया का ग्रुप आया था वो आर्की बैक्टीरिया था। ये बेटा उन समय पर डोमिनेट करते थे जिस समय में कोई भी लाइफ डोमिनेट आज भी नहीं कर सकती है। काफ़ी हार्श कंडीशंस, एक्सट्रीम कंडीशंस, जैसे आप कह सकते हैं high temperature, low temperature, high salt areas, ठीक है, ऐसी कंडीशंस में, यानी वोल्केनो के जो लावा जहाँ इमर्ज होता था उन तक में डेवलप होते थे। तो आर्की बैक्टीरिया काफ़ी एंशियंट समय के हैं। अब इसका कारण भी ये है, काफ़ी एंशियंट के हैं तो जो हमारी अर्थ है ये जब शुरू शुरू में बनी थी तो आप ये मानते हैं कि काफ़ी गर्म थी। उस समय जो कंडीशंस थी बहुत ही मतलब बहुत हार्श कंडीशंस थी। उस समय जो लाइफ के ओरिजिन है वो बहुत मुश्किल थी। तो अर्थ में धीरे धीरे टाइम के साथ में, धीरे धीरे टाइम के साथ में अर्थ में चेंजेस आए, जोग्राफिकल चेंजेस आए, इन्वायरमेंटल चेंजेस आए, और धीरे धीरे जो लाइफ का पैटर्न है वो चेंज होता रहा। ठीक है, धीरे धीरे अलग अलग इन्वायरमेंट में अलग अलग तरीके से लाइफ अपने आप को अडाप्ट करते हुए ओरिजिनेट होने लगी। तो डिफरेंट जो डाइवर्सिटी आप देख रहे हैं ऑर्गेनिजम्स की, ये ऑर्गेनिजम्स की डाइवर्सिटी पहले शुरुआत से नहीं थी। इतनी डाइवर्सिटी जो आप प्लांट्स और एनिमल्स की देख रहे हैं, ये जो आज लाई कर रही है, ये एक साथ नहीं आई थी। ये धीरे धीरे एक सीरीज़ में कुछ ऑर्गेनिजम्स पहले आए, फिर उनसे जो है मॉडिफिकेशन हुआ और वो इवॉल्व होकर दूसरे ऑर्गेनिज्म में डेवलप हुए। धीरे धीरे इस तरह से अर्थ की जो कंडीशंस हैं ये आज शुरू से लेकर आज तक नॉर्मल नहीं रही कभी। ठीक है, जब से पृथ्वी का फॉर्मेशन हुआ तब से लेकर आज तक लगातार उसकी जोग्राफिकल और एटमॉस्फेरिक कंडीशंस में लगातार चेंज होते रहे, और उस चेंजिंग एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग अलग अलग डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिजम्स अपने जो है ओरिजिनेट हुए। और ये जो सीरीज़ आप इतने ऑर्गेनिजम्स की देख रहे हैं, ये सीरीज़ आज डेवलप हुई है। ठीक है, शुरू में बहुत कम ऑर्गेनिजम्स थे। तो अगर हम एक सीरीज़ में देखें कि सबसे पहले अगर ऑर्गेनिजम्स, ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिजम्स की बात करें कि जो सबसे पहले ऑर्गेनिजम्स आए थे, तो उनमें मॉनरन्स तो हम मानते हैं, लेकिन मॉनरन्स में एक स्पेशल ग्रुप है आर्की बैक्टीरिया, ये सबसे पहले आए थे, सबसे मोस्ट प्रिमिटिव फॉर्म है। ठीक है, most primitive group of organisms है। इसको हम लोग अभी इधर डिटेल में डिस्कस करेंगे। पहले इसको हम ये देख लें कि मॉडर्न्स में आर्के बैक्टीरिया और you bacteria का फॉर्मेशन हुआ। आर्के बैक्टीरिया मतलब they are the most ancient primitive bacteria. Eubacteria क्या है बेटा, ये ट्रू बैक्टीरिया, इसको भी एक तरह से कह रहे हैं। आर्के बैक्टीरिया के बाद, आर्के बैक्टीरिया में ही मॉडिफिकेशंस के बाद, आर्के बैक्टीरिया मॉडिफिकेशन के बाद कुछ एडवांस्ड बैक्टीरियाज आए एंड उनका एक ग्रुप बना you bacteria. तो इन दोनों में डिफरेंस था बेटा, इन दोनों में डिफरेंस कई सारे डिफरेंसेस थे। बट मॉडर्न्स में अगर हम बैक्टीरिया का दो ग्रुप डिवाइड करें, आर्के बैक्टीरिया, you bacteria, तो आर्के बैक्टीरिया सबसे प्रिमिटिव थे, सबसे पहले आए थे, और अर्थ की जो शुरुआती कंडीशंस थी, अर्थ की जो इनिशियल कंडीशंस थी, उस कंडीशन में सर्वाइव करते थे। एंड then उसके बाद इन्हीं से डेवलप हुए थे आपके you bacteria. आर्के बैक्टीरिया के तीन कैटेगरीज डिवाइड की गई हैं बेसिकली, हेलोफाइल्स, थर्मोएसिडोफिल्स और मेथनोजेंस। ये अभी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं इस पेज पे। ठीक है, डिस्कस ही कर रहे हैं। पहले बताते हैं कि आर्के बैक्टीरिया में हेलोफाइल्स, थर्मोएसिडोफिल्स और मेथनोजेंस। हेलोफाइल्स बेटा वो हैं जो एक्सट्रीम सॉल्टी एरियाज में रहते हैं। थर्मोएसिडोफिल्स वो हैं बेटा जो काफ़ी, थर्मो का मतलब हुआ यहाँ पर एसिडिक, ओ सॉरी, थर्मो का मतलब हुआ यहाँ पर हॉट, एसिडिक, एसिडो का मतलब हुआ एसिडिक, काफ़ी हॉट एंड एसिडिक कंडीशंस में जो सर्वाइव करते थे, they are the थर्मो एसिडोफिल्स, उनको थर्मो एसिडोफिल्स कहा गया। And methanogens, methanogens live in marshy area. Marshy area का मतलब होता है कि जो ऐसा कोई लैंड जो हमेशा वेट रहता हो, ठीक है, ऑल टाइम मतलब हमेशा वेट लैंड जो होते हैं उनमें ये डेवलप करते थे, क्योंकि वेट लैंड्स में जो कीचड़ होते थे उनके अंदर एनारोबिक कंडीशन होती थी। तो आप मेथनोजेंस को कह सकते हो कि ये ऑब्लिगेट एनारोब्स थे जो बिल्कुल एनारोबिक कंडीशन में ही रहते थे, ठीक है। इनको भी हम लोग डिस्कस करेंगे कि ये रोमिनेंट्स के गट में रहते थे। Methanogens are methane producing bacteria, ये मीथेन प्रोड्यूसिंग होते हैं और एनारोबिक कंडीशन में ही सर्वाइव करते हैं। ये दोनों जो आपके हैं ये एनारोबिक और एरोबिक दोनों कंडीशन में सर्वाइव कर सकते हैं, but methanogens are obligate anaerobic, यानी इनको अगर ऑक्सीजन मिली तो ये सर्वाइव कर ही नहीं सकते हैं। ठीक, कहाँ रहते हैं, क्या करते हैं, इसके बारे में हम लोग इधर डिस्कस करने जा रहे हैं। पहले यहाँ पर डिवीजन कर लिया। You bacteria की बेटी चार, बेटा ये चार क्लास डिवाइड किया गया है। You bacteria में माइकोप्लाज्मा का एक अलग ग्रुप बनाया गया। बैक्टीरिया, जिस बैक्टीरिया के बारे में ज़्यादातर आप आज पढ़ते हैं आज के समय में, जो हार्मफुल और जो आपके फायदेमंद बैक्टीरिया हैं, जो एक क्लियर बैक्टीरिया का ही नाम जिनको सूट करता है, उनका एक अलग ग्रुप बनाया गया। माइकोप्लाज्मा बैक्टीरिया से थोड़ा डिफरेंट थे। Actinomycetes, they are the fungal like bacteria, इनमें कुछ जो करेक्टरिस्टिक्स है they are matching to the fungi. Fungi के बारे में आपने अभी पढ़ा नहीं है तो अभी इसको डिस्कस नहीं करेंगे। एक्टिनोमाइसिटीज को हम एक तरह से फंगल बैक्टीरिया कहते थे क्योंकि इनकी जो हैबिट्स थी वो फंजाई से मैच करती थी, तो इनको एक अलग ग्रुप में रखा गया। एंड साइनोबैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया की अलग क्लास बनाएगी क्योंकि ये जो साइनोबैक्टीरिया था ये स्पेशली फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया था, जिसको हम लोग ब्लू ग्रीन एल्गी बोलते हैं। तो इन सारे ग्रुप में अगर कोई बैक्टीरिया फोटोसिंथेसिस कर सकता है तो that is the cyanobacteria. ये साइनोबैक्टीरिया एक अलग ग्रुप बनाया गया, they are photosynthetic bacteria, ठीक है। बाकी इसमें फोटोसिंथेटिक नहीं है। इनके न्यूट्रिशन की अलग हम लोग बात करेंगे तो अभी न्यूट्रिशन की बात करने पहले ये भी बता दें, मॉडर्न में बेटा सारे लगभग आपके सारे चीज़ें पाई गई हैं, सारे मोड ऑफ न्यूट्रिशन पाए गए हैं, ऑटोट्रॉपिक भी हैं, हेट्रोट्रॉपिक भी हैं। आर के बैक्टीरिया मोस्टली आपके कीमो ऑटोट्रॉप्स हैं, यानी कि केमिकल्स को ब्रेकडाउन करके एनर्जी रिलीज करते हैं और उससे अब जो है अब फूड का फॉर्मेशन करते थे। तो आर के बैक्टीरिया का जो मेजर ग्रुप है they are mostly chemo autotrophs. इसमें ऑटोट्रॉप्स, हेट्रो ऑटोट्रॉप्स भी हैं, लेकिन कीमो ऑटोट्रॉप्स आपको बेसिकली आर्कियो बैक्टीरिया में मिलेंगे। You bacteria में आपको फोटो ऑटोट्रॉप्स मिलेंगे जैसे साइनोबैक्टीरिया है। मोस्टली जो मॉडर्न्स का ग्रुप है बेटा you bacteria में मोस्टली आप ये कह सकते हैं ज़्यादातर क्या है आपके हेट्रोट्रॉप्स हैं, ठीक है। हेट्रोट्रॉप्स मोस्टली यानी कि ऑटोट्रॉप्स का ग्रुप जो एक स्पेशली है वो साइनोबैक्टीरिया का ही है, बाकी आपके इसमें जो है वो हेट्रोट्रॉप्स हैं। तो लगभग आप सारे मोड ऑफ न्यूट्रिशन देखेंगे, ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन भी देखेंगे, हेट्रोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन भी देखेंगे, फोटोसिंथेटिक मोड भी देखेंगे, कीमो कीमो फोटोसिंथेटिक मोड भी देखेंगे। तो इस तरह के जो है इनमें न्यूट्रिशन की हैबिट्स हैं, लेकिन किसमें क्या है स्पेशली उसको अभी हम लोग बारी बारी से एक एक जब ग्रुप पढ़ेंगे then we will discuss. Now archaebacteria को स्पेशली डिस्कस करते हैं।
आर्के बैक्टीरिया, यहाँ नाम से पता लगता है कि आर्के आर दी मतलब ancient, the most ancient bacteria, यानी कि जो सबसे पहले जो बैक्टीरिया का ग्रुप आया था वो आपके आर्के बैक्टीरिया में रखे गए। ये you bacteria से थोड़े अलग हैं, इसको भी ध्यान रखिएगा। जो इसकी लाइंस हैं, इन तीन लाइनों को अगर आप आर्के बैक्टीरिया में पढ़ लेते हैं और इनको डिफाइन करना, अगर आर्के बैक्टीरिया के बारे में कुछ कहना हो तो अगर ये तीन लाइनें कहते हैं that it will be sufficient. Archaebacteria they are found in most harsh habitats. Harsh habitats का मतलब होता है इनहॉस्पिटेबल एरियाज, यानी कि जहाँ की जो क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं, जहाँ की जो इन्वायरमेंटल कंडीशंस हैं, जहाँ की जो, अ, हैबिटाट है, वो हैबिटाट लिविंग को, लाइफ को सपोर्ट ही नहीं कर सकता हो, यानी कि जो लाइफ सपोर्टिंग हैबिटाट्स नहीं है, जैसे बहुत ही काफ़ी, अ, जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा नमक हो जाए, साल्टी एरियाज़ हो जाए, सेलाइन एरियाज़ हो जाए, काफ़ी ज़्यादा हॉट टेम्परेचर, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं कि low temperature, low temperature, high temperature, saline temperature, इन सब कंडीशंस में ये सर्वाइव करते थे। तो हार्श हैबिटाट्स का मतलब यही हुआ कि जो life not, not supporting, not life supporting habitat जो थे वो जो आपके हैं they are the harsh habitats, तो ये उस जगह पे सर्वाइव करते हैं। They are most primitive group of organism, पहले डिस्कस कर चुके हैं, सबसे पुराने काल के यानी एंशिएंट टाइम के ऑर्गेनिजम्स हैं। Archaebacteria have different cell wall structure. हमने अभी बताया था कि, अ, जितने भी मोनेरन्स हैं, मोनेरन्स में हम लोग पढ़ते हैं कि जितने भी बैक्टीरिया हैं इनकी सेल वॉल पेप्टाइडोग्लाइकन की बनती है, लेकिन उसमें हम लोगों ने एक्सेप्शन दिया था कि आर्के बैक्टीरिया में जो सेल वॉल होती है पेप्टाइडोग्लाइकन की ना बन के ब्रांच्ड लिपिड चेन की बनती है, and that branch lipid chain जो उनकी मेम्ब्रेन के ऊपर ब्रांच्ड लिपिड चेन बनी हुई है, यही उनको इस एक्सट्रीम कंडीशंस में, ठीक है, एक्सट्रीम कंडीशंस यानी कि, अ, ऐसी कंडीशंस जो, अ, लाइफ के लिए, ज़्यादातर लाइफ के लिए सपोर्टिंग नहीं है, उस कंडीशन में सर्वाइव करते थे इन्हीं की वजह से, ठीक। तो इसकी कंडी-, वजह क्या थी, they have branch lipid chain in their cell membrane, as, as a result they are able to tolerate extreme conditions, right. तो their cell wall do not contain, uh, peptidoglycan but they have the branch lipid chain outside their cell membrane, और वही सेल वॉल की तरह एक्ट करता है, और यही जो ब्रांच लिपिड चेन है बेटा, यही इनको इनेबल करती है इस एक्सट्रीम कंडीशंस में सर्वाइव करने के लिए। आर्के बैक्टीरिया के आपके दो ग्रुप्स बनाए गए हैं, methanogens, halophiles and thermoacidophiles. Methanogens, methanogens का बेटा ये ध्यान रखिएगा कि जो मेथेनोजेंस हैं आप, जो मेथेनोजेंस है ये they are found in gut of many ruminants animals like cow and buffalo, they produce methane gas, they are obligate anaerobes. Methanogens के बारे में पहले दो इन्फॉर्मेशन जान लीजिए। पहली बात तो मेथेनोजेंस जो हैं ये आर्के बैक्टीरिया की क्लास है, ये तो ठीक है, ये कभी भी एरोबिक कंडीशन में सर्वाइव नहीं कर सकते। यहाँ यानी कि जहाँ पर ऑक्सीजन है वहाँ पर ये सर्वाइव नहीं कर सकते हैं, यानी कि मेथेनोजेंस को हमेशा एनारोबिक कंडीशन चाहिए तब ये सर्वाइव करते हैं। ये मीथेन प्रोडक्शन करते हैं, कैसे करते हैं अभी हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक है। मार्सी एरियाज़ का मतलब कहा गया कि, अ, जो वेट एरियाज़ हैं, अब वेट एरियाज़ यानी कि जो कीचड़ है, कीचड़ के नीचे आप जाएंगे तो वहाँ पर ऑक्सीजन की कंडीशन, ऑक्सीजन रिच कंडीशन नहीं है, वो एनारोबिक कंडीशन है, तो वहाँ पर ये सर्वाइव करते हैं। लेकिन मोस्टली ये कहाँ रहते हैं, रूमिनेंट एनिमल्स के गट में रहते हैं।
ठीक है, तो आप ये भी जान लीजिए कि सिर्फ यही नहीं कि रूमिनेंट एनिमल्स के गट में रहते हैं ये, यानी कि वो जोग्राफिकल एरिया जहाँ पर लगभग हमेशा कीचड़ रहता है, हमेशा नमी रहता है, ठीक है, उसमें जो श्रब्स और बुशेस होती हैं उनकी जो पत्तियाँ गिरती रहती हैं उन कीचड़ में, वही उस कीचड़ के अंदर सड़ती हैं और उन्हीं पर ये क्या करते हैं, फीडिंग करते हैं। ठीक है, उन्हीं पत्तियों के अंदर जो सेलुलोज होता है उसको वो डाइजेस्ट करते हैं, राइट। तो इस तरह से एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन करते हैं मेथेनोजेंस, और कीचड़ में आपको एनारोबिक कंडीशन मिलेगी, इस वजह से ये वहाँ रहते हैं। तो मेथेनोजेंस वहाँ भी पाए जाते हैं और ज़्यादातर रूमिनेंट एनिमल्स के गट में पाए जाते हैं। इसको भी हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। They are methane producing. Methane का प्रोडक्शन ये कैसे करते हैं? ये डाइजेशन से मीथेन का प्रोडक्शन करते हैं। ठीक है, तो रूमिनेंट्स के बारे में अगर हम लोग डिस्कस करें तो रूमिनेंट्स एक ग्रुप ऑफ एनिमल्स हैं जो मैमल्स के ग्रुप में आते हैं। Ruminants are mammals that are able to acquire nutrient from plant based food by fermenting it in a specialised stomach prior to digestion. यानी कि एक इनके, इनको जनरली हम डिस्कस कर दें बेटा, जो आपके रूमिनेंट्स हैं, जैसे जो, जैसे कहते हैं कि चबाने वाले, यानी जो पागुर करते हैं, आपने सुना होगा कुछ जैसे गाय भैंसे होती हैं, कुछ खाना खाने के बाद घंटों दो घंटों तक मुंह चलाया करती हैं, सफ़ेद सफ़ेद झाग निकला करता है। ऐसा करती क्या है, इसको जनरली अगर आप समझे तो ये करते क्या है रूमिनेंट्स, ये च्यूइंग एनिमल्स इनको बोलते हैं, ठीक है, जो हमेशा चबाते रहते हैं। ये जब भी इनको खाना मिलता है, फूड मिलता है, तो जल्दी जल्दी खा लेते हैं, ज़्यादा उस समय नहीं चबाते हैं, ये खाने को जल्दी जल्दी खा लेते हैं। तो खाना इनके मेजर स्टमक में ना जाकर डाइजेशन जो ट्रैक्ट है उससे पहले एक सिस्टम आता है, यानी कि इनका जो मेन डाइजेस्टिव सिस्टम है उस डाइजेस्टिव सिस्टम में वो खाना जाने से पहले एक जो टेम्परेरी स्टोरिंग बॉडी होता है जिसको हम लोग बोलते हैं र्यूमन, ये खाना जल्दी जल्दी इसमें प्लेस कर लेते हैं। ठीक, र्यूमन जिसको बोलते हैं, प्रायर टू डाइजेशन, डाइजेशन से पहले एक इनमें एक, एक स्टमक, स्टमक आप कह भी सकते हो उनको, क्योंकि जो प्राइमरीली जल्दी जल्दी खाना खाते हैं ये अपने एक अलग डिफरेंट चैम्बर में इसको इकट्ठा करते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं र्यूमन। इस र्यूमन में बहुत सारे माइक्रोब्स होते हैं और इसी र्यूमन में आपके मिथेनोजेंस रहते हैं। ठीक है, यहाँ एनारोबिक कंडीशन होती है। तो जो मोस्टली ये प्लांट बेस्ड फूड खाते हैं और प्लांट बेस्ड फूड में मोस्टली क्या होता है, आपका सेलुलोज होता है। तो यहाँ पे जो सेलुलोज होता है बेटा, ठीक है, जो प्लांट का सेलुलोज होता है, इस सेलुलोज को ये माइक्रोब्स डाइजेस्ट करते हैं। इनके पास डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं इस सेलुलोज को डाइजेस्ट करने के। सेलुलोज को डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम्स को बोलते हैं सेलुलेज बोलते हैं, ठीक है, सेलुलेज बोलते हैं। तो वहाँ पर फर्मेंटेशन होता है, यानी इस कॉम्प्लेक्स सेलुलोज को सिंपल शुगर्स में ब्रेक कर दिया जाता है, ठीक है। और यहाँ पर एक तरीके से कह सकते हैं जो फूड खाते हैं उस फूड का एक तरीके से फर्मेंटेशन होता है, ठीक है। तो इस सेलुलोज को वो डाइजेस्ट करते हैं सिंपल शुगर्स में। और the process which takes place in the front part of digestive system and therefore is called foregut fermentation. ये फोरगट फर्मेंटेशन भी इसलिए बोलते हैं, typically requires a fermented ingesta, ठीक है, known as cud, to be regurgitated and chewed again. The process of rechewing the cud to further break down plant matter and stimulate digestion is called rumination. इसके बाद जब इनमें ये सेलुलोज को डाइजेस्ट करके सिंपल शुगर्स में कन्वर्ट कर दिया जाता है तो और फर्मेंटेशन हो जाती है। इसी प्रोसेस में जो है आपकी मीथेन गैस निकलती है, ठीक है। ये एक तरीके से इस मेटाबॉलिक वेस्ट के रूप में मीथेन गैस निकलती है। और फिर ये क्या करते हैं, फिर एक दूसरी पाइप से ये खाना इनके दोबारा इनके माउथ में जाता है। अब ये, अब ये यहाँ से जब ये पार्सली फर्मेंटेड हो जाता है, फर्मेंट, फर्मेंटेड, फर्मेंटेड हो जाने के बाद इसको हम लोग बोलते हैं कड, ठीक है। और फिर ये इसको कड को वापस भेजते हैं मुंह की तरफ और उसको चबाते हैं, और वहाँ फिर चबाने के बाद तब ये डायरेक्ट फिर इसके बाद ये स्टमक में आता है। तो इनमें डायरेक्ट डाइजेशन ना होके पहले टेम्प्रेरी स्टोरेज होता है रूमन में, उसके बाद जो है यहाँ पर फर्मेंटेशन होगा, यहाँ पर आपके माइक्रोब्स होंगे, यहीं पर आपके मेथनोजेंस पाए जाते हैं। ये इनको, इनके मोस्टली सेलुलोज को डाइजेस्ट करते हैं, किसमें, सिंपल शुगर्स में। तो ये रूमिनेंट्स होते हैं, ठीक है, जो खाने को एक टेम्प्रेरी पैकेट में स्टोर करने के बाद दोबारा उसे वापस खींचकर चबाते हैं और चबाने के बाद तब डाइजेशन करते हैं, वो रूमिनेंट्स हैं, उनके गट में पाए जाते हैं, ठीक है। They produce methane gas, they are obligate anaerobes, और ये एनारोबिक कंडीशन में ही रह सकते हैं। हेलोफाइल्स बेटा, they are found in very salinity areas, यानी जहाँ पर सेलिनिटी लेवल काफ़ी ज़्यादा है, यानी कि ऐसी कंडीशंस ओशन के कुछ ऐसे पार्ट हैं, जैसे आप पोलर्स, पोल्स पे भी पाएंगे, कुछ ऐसे जोग्राफिकल एरियाज़ हैं जहाँ पर वो जो मोस्टली एक्वेटिक कंडीशन है, पानी की कंडीशन है, तो उसमें साल्ट की कंसंट्रेशन है। देखिए आपका जो ओशन का साल्ट है उसमें thirty to thirty five percent salt concentration है, ठीक है। जो आपके रिवर्स हैं ये मोस्टली इसमें five percent, below five percent ही साल्ट कंसंट्रेशन, लेकिन कुछ ऐसे ओशंस हैं, कुछ ऐसे ओशन के पार्ट हैं जिसमें सैलिनिटी काफ़ी ज़्यादा है, बहुत हाई है, यानी कि इतनी हाई है कि वहाँ पर सैचुरेशन हो गया है और साल्ट के प्रिसिपिटेट्स बनते रहते हैं। उस कंडीशन में कुछ आर्की बैक्टीरिया सर्वाइव करते हैं। वैसे आप मानते होंगे कि हाई साल्ट कंसंट्रेशन में माइक्रोब्स डेवलप नहीं कर पाते हैं, लेकिन जो माइक्रोब्स डेवलप करते हैं वो यही आर्की बैक्टीरिया हैं, and they are the mostly called halophiles. Halophiles का मतलब सॉल्ट लविंग, तो हाई सैलिनिटी एरिया में सर्वाइव करते हैं। इसके बारे में आपको कुछ नहीं जानना है बाकी, और ऐसा क्यों कर पाते हैं ये भी जान लीजिए, because they are able to live in high salt concentration because their intracellular salt concentration is equally high, क्योंकि इनकी बॉडी के अंदर जो सॉल्ट कंसंट्रेशन है वो इन्वायरमेंट के सॉल्ट कंसंट्रेशन से मैच करती है, इसलिए यहाँ पर जो है सॉल्ट का एक्सचेंज, यानी सॉल्ट अंदर से बाहर से अंदर की तरफ या अंदर से बाहर की तरफ जाने का एक्सचेंज का कोई मतलब ही नहीं निकलता है। अगर कंसंट्रेशन सॉल्ट कंसंट्रेशन के अंदर कम हुई और बाहर ज़्यादा हुई तो ये अपना वाटर लॉस कर देंगे, जिससे डेड हो सकते हैं, इनके जो कंटेंट्स है वो लॉस हो जाएंगे, ठीक है। साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग बाहर की तरफ साइटोप्लाज्मिक का निकल जाएगा। तो ये सब चीज़ें होने नहीं पाती हैं क्योंकि ये अपना सॉल्ट कंसंट्रेशन बॉडी का उतना ही रखते हैं जितना इन्वायरमेंट का है, इस वजह से यहाँ पर ये सर्वाइव कर सकते हैं, ठीक है। ये याद रखिएगा, एरोबिक एनारोबिक कंडीशन दोनों में ही रह सकते हैं। फैकल्टेटिव एरोब्स हैं, यानी कि एरोबिक कंडीशन में रह सकते हैं, एनारोबिक कंडीशन में भी रह सकते हैं। एंड थर्मोएसिडोफिल्स लास्ट में पढ़ते हैं। थर्मोएसिडोफिल्स बेटा वो होते हैं कीमो ऑटोट्रॉफिकली लाइव Live in hot sulphur springs. Chemo autotrophically का मतलब होता है जो केमिकल्स को डिसइंटीग्रेट करके इनऑर्गेनिक या ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को दूसरे कंपाउंड्स में, दूसरे सिंपल सब्सटेंस में ब्रेक करके एनर्जी ड्राइव करते हैं और उस एनर्जी से अपना फूड का फॉर्मेशन करते हैं। That are the chemo autotrophs. तो thermoacidophiles are the chemo autotrophs, they live in hot sulphur springs. Hot sulphur springs ये है बेटा कि जो आपकी अर्थ है, अर्थ का जो इनर कोर है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर है, यहाँ पर लावा होता है, ठीक है। अर्थ के कुछ इस जगहों पे क्रैक्स होते हैं, वो ऐसे कई ओशन के पार्ट में पाया जाता है, ठीक है, बिलो the oceans और वोल्केनो के पास में पाया जाता है। जो क्रैक्स होते हैं इन्हीं के थ्रू ये लावा ऊपर की तरफ आता है, लेकिन कभी-कभी लावा ऊपर नहीं भी आ पाता है। तो यहाँ की जो हॉट कंडीशंस हैं, हॉट जो लावा है, इसके इफेक्ट से इसके ऊपर का जो वाटर होता है काफ़ी हॉट हो जाता है और ये गर्म पानी ऊपर की तरफ आता है। और साथ ही साथ में इसमें इसके आसपास जो सल्फर होता है, ठीक है, मोस्टली इसमें सल्फर ही आते हैं, सल्फर का कंटेंट भी बाहर की तरफ निकला करता है, तो येलोइस्ट कलर का दिखता है ये। तो इसमें इसी को हम लोग बोलते हैं हॉट सल्फर वेंट्स, ठीक है। ये काफ़ी यहाँ पर एसिडिक कंडीशन होती है, ठीक है, हॉट टेम्परेचर तो होता ही होता है, मोस्टली सल्फर का जो मिनरल होता है वो सल्फर मिनरल यहाँ पर डिपॉजिट हो जाता है। तो ऐसी बहुत सारी जगह हैं जैसे जहाँ पर वोल्केनो इरप्शन होता है वहाँ पर भी आपको थर्मो जो ये थर्मो हॉट सल्फर स्प्रिंग्स मिल जाएंगी, ओशन के बिलो यानी जहाँ टेक्टोनिक प्लेट्स मिलती हैं वहाँ भी मिल जाएंगी, यानी ठीक है। तो ये जो हॉट वाटर का एक पूरा पानी के गर्म सोते सोते हैं वो जो इमर्ज हो रहे होते हैं, उनके साथ साथ में जो आपका सल्फर जो मेन मिनरल कंटेंट है वो ऊपर की तरफ आता है, तो उस कंडीशंस को जो है वो हॉट सल्फर स्प्रिंग्स बोलते हैं, वहाँ पर ये लाइव करते हैं। तो वहाँ पर जो लाइव करते हैं वो आपके हो गए थर्मोएसिडोफिल्स, ठीक है, मोस्टली वो कीमो ऑटोट्रॉफिज्म करते हैं। तो बेटा जैसे सृष्टि ने पूछा था कि सर मोनेरन्स में आपने बोला कि वो ऑटोट्रॉफ्स होते हैं, नहीं ऐसा नहीं है, मोनेरन्स में सारे न्यूट्रिशन मोड ऑफ न्यूट्रिशन देखे गए हैं, ऑटोट्रॉफ्स भी हैं, फोटो ऑटोट्रॉफ्स भी हैं, साइनोबैक्टीरिया, कीमो ऑटोट्रॉफ्स भी हैं जैसे थर्मोएसिडोफिल्स, ठीक है, हेट्रोट्रॉफ्स भी हैं। हेट्रोट्रॉफ्स में आपके सेप्रो सारे मतलब मोस्ट ऑफ the आपके जो पैथस पैथोजेंस है वो भी आप इसमें पाएंगे, ठीक है। तो हेट्रोट्रॉफ्स में भी जितनी वाले होलोजोइक आप नहीं कर सकते हैं, होलोजोइक इसमें नहीं है पाए जाते हैं जो एडवांस्ड ऑर्गेनिजम्स में है, लेकिन लगभग सारे के सारे मोड ऑफ न्यूट्रिशन मोनेरन्स में पाए जाते हैं, ठीक है। तो आर्के बैक्टीरिया के ग्रुप को हमने डिस्कस कर लिया। आर्के बैक्टीरिया दिमाग में एक दो चीज़ याद रखिएगा, आर्के बैक्टीरिया का मतलब काफ़ी एंशियंट बैक्टीरिया, you bacteria यानी कि एडवांस्ड बैक्टीरिया। इनके इनमें जो डिफरेंस था वो किस चीज़ का था, सेल वॉल का था। हम लोगों ने पढ़ा ये सेल वॉल का डिफरेंस था, इनकी सेल वॉल पेप्टाइडोग्लाइकन की, इनकी सेल वॉल इनकी सेल वॉल ना हो के बल्कि इनके सेल मेम्ब्रेन पर क्या होती है, ब्रांच लिपिड चेन होती है जो इनको काफ़ी हार्श कंडीशन में टॉलरेट करने में हेल्प करती है। याद रखिएगा आर्की बैक्टीरिया हमेशा जो आपके हार्श कंडीशंस हैं, जो इनहॉस्पिटेबल एरियाज है, वहाँ पर ये लाई करते हैं। इनके तीन क्लास हमने पढ़ ली, halophiles, thermoacidophiles, methanogens, methane producing. They are found in hot sulphur springs, halophiles they are salt loving, salt high salt concentration areas में रहते हैं, और इनके बारे में हम लोग डिटेल्स में discuss. This all about archaebacteria. Now we will come to the to the group eubacteria. अब you bacteria में हम लोग, अ, यहाँ पर बैक्टीरिया के ड-, किस तरह से डिवीजन किया गया है, बैक्टीरिया को डिवाइड किया गया on the, on the basis of their shape, on the basis of nutrition, बहुत सारे बेसिस पर यहाँ डिवीजन किया गया। और जनरल कैरेक्टरिस्ट-, कैरेक्टरिस्टिक्स जो हैं you bacteria के, वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। That's all about, uh, uh, archaebacteria. Monerans के ग्रुप अभी कंटिन्यू रहेगा, काफ़ी लेंदी है ये, ठीक है। अब इसको दो पार्ट में हम लोग पढ़ेंगे। Okay, thank you all of you.